Welcome दोस्तों, स्वागत है Rajendra Nursing Academy RNA पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का शानदार सेशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन है कि एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और शेयर करें अपने दोस्तों तक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पहला question, when was Mudaliar committee appointed? कि मुडलियर जो कमेटी है वो कब अपॉइंट हुई थी? पहला ऑप्शन है 1965, दूसरा है उन्नीस सौ सैंतालीस, तीसरा ऑप्शन 1950, चौथा ऑप्शन रहेगा उन्नीस सौ उनसठ। जल्दी बताएं दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होने वाला है। कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर दे। और RAJASTHAN CHO के लिए अगर टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं करी है तो ज़रूर ज़रूर ज्वाइन कर लेना दोस्तों, अभी भी टाइम है आपके पास शानदार तैयारी करने का। Rajendra Nursing Academy के साथ मिलकर आप एक शानदार तैयारी कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन फोर, उन्नीस सौ उनसठ जो है वो राइट आंसर है। मुडलियर कमेटी उन्नीस सौ उनसठ के अंदर अपॉइंट हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नेक्स्ट कि when was Bhore committee setup? Bhore committee का सेटअप कब हुआ था? सन 1950, सन 1943, सन उन्नीस सौ बासठ, सन उन्नीस सौ पैंसठ। जल्दी से इसका राइट आंसर आप कमेंट बॉक्स में देना दोस्तों, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही शानदार ये क्वेश्चन है। बोर कमेटी से आपको एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपको RAJASTHAN CHO में देखने को मिलेगा दोस्तों। और अपने टेस्ट सीरीज से और अपने जो एमसीक्यू सेशन है उनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा, ये अपनी गारंटी है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? राइट आंसर होगा इसका सेकंड, उन्नीस सौ तिरालीस जो है अपॉइंट हुई थी बोर कमेटी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आपका एक एक लाइक मुझे मोटिवेट करेगा आप सभी के लिए बेहतरीन सेशन लाने के लिए। दोस्तों मैं कुछ दिनों से बिजी हूँ, ट्रेनिंग पे चल रहा हूँ, इस वजह से क्या आपको छोटी-छोटी वीडियोज़ मिल रही है, लेकिन आपको बंद नहीं की मैंने, वो इसीलिए बंद नहीं की क्योंकि आप, आपका जो रिस्पॉन्स है वो बहुत शानदार है, इसलिए मैं इन वीडियो को छोटा कर दिया लेकिन बंद नहीं किया दोस्तों। तो चलो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में देना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होने वाला है, सभी कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर जरूर बताएं कि how many disease are covered under the national vector borne disease control programme. N V B D C जो प्रोग्राम है दोस्तों, national vector borne disease control programme, उसके अंदर कितनी डिजीज़ है वो कवर करता है। पहला ऑप्शन चार, दूसरा ऑप्शन है पाँच, तीसरा ऑप्शन है छः, चौथा ऑप्शन है सात। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या होगा सभी कमेंट बॉक्स में बताएं। बहुत ही शानदार ये क्वेश्चन होने वाला है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन थ्री जो है इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि सिक्स जो होते हैं सिक्स डिजीज के अंदर कवर की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अब एक बार ये देख लो कि कौन कौन सी है वो सिक्स डिजीज कि ये जो प्रोग्राम था ये दो हज़ार तीन के अंदर आया, national vector borne disease control programme, एक प्रकार का अम्ब्रेला प्रोग्राम है और प्रिवेंशन एंड कंट्रोल करते हैं वेक्टर बॉर्न डिजीज़ से। और ये किसके अंडर आता है? ये एन एच एम के अंडर आता है। तो दोस्तों इसके अलावा इसके अंदर कौन कौन से मलेरिया, डेंगू, लिम्फेटिक फाइलेरियासिस, काला आजार, जापानीज इंसेफेलाइटिस और चिकनगुनिया इसके अंदर इंक्लूड की जाती है। ये जो सिक्स डिजीज़ है ये इसके अंदर कवर की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the following is the principle of PSC. PSC का क्या प्रिंसिपल है निम्नलिखित में से? पहला ऑप्शन है इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन, दूसरा है प्रोविजन ऑफ एसेंशियल ड्रग, तीसरा है कम्युनिटी पार्टिसिपेशन, चौथा है इंटरसेक्टोरल कोऑर्डिनेशन। तो क्या होगा दोस्तों इसका राइट आंसर? सभी कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर जरूर देना, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन होने वाला है आप सभी के लिए। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा सेकंड जो है इसका राइट आंसर नहीं हो सकता, बाकी सारे ही होते हैं। फर्स्ट, अब मैच कर लो, फर्स्ट सेकंड, सेकंड हो नहीं सकता, फर्स्ट थर्ड फोर्थ, बिल्कुल फर्स्ट इसका जो है वो राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। वीडियो को आप लाइक जरूर कर देना दोस्तों, क्योंकि बहुत ही बेहतरीन जो है ये सेशन होने वाला है, आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सेशन होने वाला है। Screening test for H I V infection, H I V infection के लिए स्क्रीनिंग टेस्ट कौन सा होगा? पहला option enzyme linked immunosorbent assay, western blot, DNA test या ब्लड टेस्ट। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनिंग पूछा है दोस्तों एचआईवी की, तो स्क्रीनिंग के लिए जो इसका राइट आंसर होने वाला है दोस्तों, आप कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर दे दीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर होगा क्या? फर्स्ट जो है एंजाइम एलाइजा टेस्ट जो है दोस्तों स्क्रीनिंग के लिए काम में लिया जाता है एचआईवी इन्फेक्शन के। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, एक बार वीडियो को आप लाइक करें, क्योंकि आपका, आपके लाइक करने से ही मुझे मोटिवेशन मिला है, इसीलिए आपको क्या है दोस्तों क्लासें बंद नहीं की, छोटी क्लासें दे रहा हूँ, लेकिन आपके लाइक करने की वजह से ही, आपके रिस्पॉन्स की वजह से ही ऐसी छोटी छोटी क्लासें आपको मिल रही है दोस्तों। बट दोस्तों तेईस जनवरी से अपन प्रॉपर अपनी क्लासेस स्टार्ट कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, oral contraceptive pills है, ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स के अंदर क्या क्या होता है? एस्ट्रोजन, प्रोजेस्टिन, प्रोजेस्टिन ओनली, या ए और बी बोथ, या फोर। तो क्या होगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर होने वाला है दोस्तों क्या? ए और बी बोथ, दोनों भी हो सकते हैं, एक भी हो सकता है, तो इसलिए इसका राइट आंसर हो गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों कि how many autosomes are there in humans. Humans में कितने ऑटोसोम्स होते हैं दोस्तों? पहला ऑप्शन है बाईस पेयर, चौवालीस पेयर, बत्तीस पेयर, बयालीस पेयर। जल्दी से इसका राइट आंसर थे, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक लेवल का ये क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, फर्स्ट जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, बाईस पेयर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों कि what is the full form of ELISA. ELISA की फुल फॉर्म क्या होती है? तो पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन और चौथा ऑप्शन आपके सामने है, तो आप इसका राइट आंसर दे दोस्तों, क्या होने वाला है इसका राइट आंसर, कमेंट बॉक्स के अंदर इसका राइट आंसर जरूर दें। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होने वाला है वो है enzyme linked immunosorbent assay, option B जो है वो बिल्कुल इसका राइट होने वाला है। बेहतरीन सेशन है दोस्तों, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, थोड़ा सा टाइम नहीं होने की वजह से थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड आपको करवाना पड़ रहा है दोस्तों, बट मैनेज कर लेना कुछ दिन, बहुत ही शानदार तरीके से आपको आगे बढ़ाएंगे फिर अपन। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन कि the name of malaria parasite is, malaria के पैरासाइट का क्या नाम है दोस्तों? आप सभी को पता होगा। पहला, दूसरा, तीसरा ऑप्शन आपके सामने है। आप इसका राइट आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में दें। और अगर आपने RAJASTHAN CHO की टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं करी है तो ज़रूर ज़रूर ज्वाइन कर लेना दोस्तों। तो इसका राइट आंसर होने वाला है ऑप्शन फर्स्ट जो है इसका वो राइट आंसर होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट और आज के सेशन का ये लास्ट क्वेश्चन होने वाला है दोस्तों कि with reference to the national rural health mission of the following note the job of ASHA. ASHA का जो है वो कम्युनिटी हेल्थ वर्कर जो आशा जो है उसका कौन सा जो काम नहीं होता है इनमें से। तो आपके सामने ऑप्शन है पहला occupying women to the health facility and antenatal care checkup. Next है using pregnancy test kit for early detection of pregnancy. तीसरा है providing information on nutrition and immunisation. और चौथा है conducting the delivery of baby. तो दोस्तों आशा का काम डिलीवरी कंडक्ट करवाना नहीं होता, याद रखना ये काम नहीं होता, बाकी सब आशा जो है सहयोग करती है हर काम के अंदर। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन फोर हो जाएगा। ये था दोस्तों आज का सेशन, आपको कैसा लगा ज़रूर बताना दोस्तों। थोड़ा सा टाइम नहीं होने की वजह से बस छोटी वीडियो दी जा रही है, फास्ट फॉरवर्ड आपको करवाई जा रही है ताकि आपका जो पढ़ाई है वो रूटीन कंटिन्यूटी बनी रहे, इसीलिए आपको प्रॉपर वीडियोस दी जा रही है दोस्तों। थैंक यू सो मच दोस्तों। कैसा लगा आज का सेशन फीडबैक ज़रूर देना और दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करना। आपके लाइक की वजह से ही वीडियो आपको मिल रही है, वरना चार दिन आपके एबसेंट होने वाले थे। बट दोस्तों एग्जाम नज़दीक आ गया है, आप जो है टेस्ट सीरीज़ से आपको बेनिफिट हो रहा है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो छोटी आ रही है तो क्या हुआ, डेली आपको सौ से पचास क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट, उनसे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। थैंक यू सो मच दोस्तों क्लास देखने के लिए, वीडियो को लाइक करने के लिए। Thank you, thank you so much.